गीता में भगवान ने बताया निष्काम कर्म योग और ज्ञान योग। निष्काम कर्म योग में है कि साधक अपने आप को भगवान के ऊपर समर्पित करके चलता है। ज्ञान योग में है कि अपने भरोसे वह भजन भक्ति इत्यादि करता है। निष्काम कर्मयोग में है कि भगवान साधक की रक्षा करते हैं जब साधक प्रभु के प्रति समर्पित हो जाता है। ज्ञान योग में है जैसे प्राइवेट स्कूल में और नॉमिनेट स्कूल में सुविधाएँ अलग अलग होती हैं, पढ़ाई एक ही जैसा होता है, लेकिन नॉमिनेट विद्यार्थी को सुविधाएँ ज़्यादा मिलती हैं, प्राइवेट विद्यार्थी को सुविधाएँ कम मिलती हैं, पढ़ना एक ही है। उसी तरह से निष्काम कर्मयोग और ज्ञान योग। ज्ञान योग में अपने बदौलत चलना पड़ता है, निष्काम कर्मयोग में अपने आप को भगवान के प्रति सौंप के चलना पड़ता है। ज़्यादा बेहतर है अर्जुन निष्काम कर्मयोगी था, जो अपने आप को भगवान के प्रति समर्पण करके चलता है, वह साधक जल्दी पार हो जाता है। ज्ञान योगी एकाक दो जन्म भटकते हैं।